अमर रोज दफ्तर से अपने घर आते हैं। दिन भर काम और टेंशन से जूझकर घर आते ही अपनी भड़ास निकालते हैं अपने परिवार पर।
बस, आज काम जल्दी खत्म हो गया। अब आराम से जाकर मैच देखूँगा। निकल जाता हूँ इससे पहले कि बॉस की नज़र में आ जाऊँ। ला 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 ला। अमर, कल जो रिपोर्ट फ़ाइल करनी है उसमें लास्ट मिनट चेंजेस आए हैं। आज जाने से पहले अपडेट कर देना। अब सर, आज जल्दी जाना ज़रूरी है। बेटे को स्कूल के ज़रूरी सामान खरीदने ले जाना है ना। अब जब तक तुम पहुंचोगे मार्केट तो बंद हो गया होगा। <laughs> सर, इसलिए जल्दी जाना होगा। एक काम करो, कल जल्दी चले जाना।
अमर बेबस होकर बॉस का ऑर्डर मानकर फिर काम में लग जाते हैं। किसी तरह मन मारकर काम खत्म करते हैं और चिड़चिड़े मन से घर पहुँचते हैं।
निशा, जल्दी से खाना लगा दो। इंडिया की बैटिंग खत्म होने वाली है। बॉस ने लेट करवा दिया।
अरे इतनी देर से आए हो, थोड़ी देर बात तो कर लो।
अरे सुनो, हटो यहाँ से, पापा को टीवी देखने दो। पता है ऑफ़िस में कितना काम रहता है, कितना काम करके आया हूँ मैं।
तो मैं भी तो ट्यूशन जाकर आया हूँ।
अब हाँ जाओ जाके फिर होमवर्क कर लो, कल स्कूल भी जाना है ना।
तो मैं उठ जाऊँगा, लेट नहीं करूँगा। अभी मेरा शो चल रहा है, मुझे देखना है।
अरे समझ नहीं आ रही बात एक बार में, एक थप्पड़ देके समझाओ क्या? रिमोट दे और सोने जा।
सोनू रोते हुए मम्मी के पास जाता है और अपने पापा की शिकायत करता है। निशा उसे पुचकार के एक और बेडरूम में ले जाकर सुला देती है। मैं डांटती हूँ पापा को, तू सो जा, अभी ठीक है बेटा। नेहा खाने की थाली लेकर अमर के पास पहुँचती है और मेज पर रख देती है। अमर टीवी में डूबा हुआ है और बिना देखे ही खाने लग जाता है। निशा सामने बैठे उसे घूरे रहती है। कुछ देर में अमर ये समझता है और उसे देखने लगता है और इशारे में पूछता है कि क्या बात है, ये कोई तरीका है सोनू पे चिल्लाने का?
अभी रुको, इनिंग खत्म होने दो।
अमर खाने लग जाता है और मैच देखता है। आखिरी बॉल होने के बाद वो निशा की तरफ़ देखता है।
अरे निशा, पानी दे दो जरा।
निशा थाली के बाजू में रखे ग्लास पर इशारा करती है। अमर उठा के पानी पीता है।
अब बोलो।
बच्चा है सोनू, एक बार तो मिलते हो दिन भर में रात को, और फिर वो अपने पापा की डांट सुन के सो जाए
अरे बच्चा है तो बात सुननी चाहिए ना उसे मेरी। जवाब दे रहा था, अरे दिन भर के बाद आया हूँ, इतना काम किया, बॉस के नखरे झेले, और घर आओ तो बेटा बहस करे।
और सारी भड़ास घर आकर घर वालों पर निकालो।
अरे तुम क्या बोल रहे हो मुझसे ऐसे? तुम भी तो सारा दिन साथ रहती हो, डांटती भी तो हो उसे। बता रहा था वो मुझसे, अभी कुछ दिन पहले ही डांटा था ना तुमने।
हाँ, मुझे अभी सोने के पहले बता रहा था।
देखो अभी झगड़ा मत करो, मुझे आराम करना है, टीवी देखने दो।
अरे तो उसको भी तो दिन भर पढ़ाई के बाद देखना होता है ना टीवी आराम करने के लिए।
कोई ज़रूरत नहीं है, छोटा है अभी, आदत बिगड़ जाएगी। और तुम उसकी वकालत करना ना बंद कर दो। चलो अभी सेकंड इनिंग्स चालू होने वाली है, गुड नाइट।
अमर फिर से टीवी देखने लगता है और निशा उसे। कुछ सेकंड्स में वो उठ के जाने लगती है। दरवाजे तक पहुँची होती है कि अमर कहता है,
अरे सुनो तो, चाय बना देना एक कप।
नहीं। निशा दरवाज़ा पीट के चली जाती है और अमर देखता रह जाता है। अगली सुबह निशा किचन में सोनू का टिफ़िन पैक करके उसे देती है। सोनू नाश्ता कर रहा है। अमर पीछे से तैयार होकर आता है और खाली चाय का कप टेबल पर रखता है। अमर, उसे वहाँ मत रखो, अभी साफ़ की है, दाग लग जाएँगे।
अरे क्या हुआ है तुमको, रोज तो यहीं रखते हैं।
पर आज से नहीं रखना है, चलो उठा के सिंक पे रखो। अमर उसे उठा के सिंक में रखने जाता है, तभी निशा कहती है, अरे अरे धो के। सोनू हंस देता है। अमर उन दोनों को देखता है और कप धो के वहाँ से चला जाता है। निशा सोनू को देखती है और आँख मार देती है। चलो अब हंसना बंद, स्कूल जाओ और ध्यान देना, सब पूछूँगी दिन में। सोनू मुँह बना लेता है। सब अपना दिन बिताकर रात में फिर एक साथ आते हैं। आज अमर घर जल्दी पहुँच गया है और टीवी के सामने पसार के बैठ जाता है। पीछे से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आती है। खिलखिलाते हुए सोनू अंदर आता है, सीधे टीवी रूम के अंदर, और अमर को बैठा देख चौंक जाता है। पीछे से कमरे में निशा भी आती है। सोनू, हाथ पैर धो के कपड़े बदल लो, चलो जाओ। सोनू कमरे से बाहर चला जाता है।
अरे निशा, जरा एक कप चाय।
क्या हर वक्त चाय? नहीं है दूध घर में।
अरे दूसरी बार ही तो मांग रहा हूँ ना।
दूध वाले को बोला था दूध एक्स्ट्रा एक लीटर लेकर आना, वो एक लीटर कम लेकर आया। आज तुमको चाय नहीं मिलेगी, खीर बना दी है पूरे दूध की।
अरे दूध वाले की गलती के लिए मुझ पर क्यों चिढ़ रही हो, मैंने क्या किया?
हम्म, तुम भी तो यही करते हो ना, ऑफ़िस में किसी की गलती हो तो घर आके चीखते हो। चाय पीनी है तो दूध लाना पड़ेगा नीचे से।
अरे पर तुम नीचे से ही आई ना।
मैं भूल गई, तुम भी तो नीचे से आए। निशा कमरे से बाहर जाती है और सोनू अंदर आता है। वो अमर को देखता है, फिर कुछ बोलता नहीं है।
अरे क्या हुआ सोनू?
मेरा टीवी देखने का टाइम है अभी।
आज रात को देख लेना।
देखो आप ना परेशान मत करो, आज ऐसे ही टीचर से डांट सुन ली है, अब आपकी नहीं सुनने वाला।
अच्छा क्यों डांटा टीचर ने?
क्योंकि मेरा प्रोजेक्ट इनकम्प्लीट था, आपने सामान ला के नहीं दिया और आपकी वजह से सब हंसने लगे मेरे पे। अब आप जाओ।
सोनू टेबल पे रखा रिमोट उठाता है और चैनल बदल के बैठ जाता है।
अरे ये क्या तरीका है बात करने का?
तो आपसे ही तो सीखा है, बाहर का गुस्सा घर पे निकाल दो।
अमर उठ के दूध लेने चला जाता है। कुछ देर में लौट के वो चुपके से निशा और सोनू को टीवी देखते हुए देखता है और किचन में चला जाता है। तीन कप चाय बनाकर वो टीवी कमरे में पहुंचता है।
अब आज मेरे हाथ की चाय पी लो।
इस बदले बर्ताव को देख के निशा और सोनू चौंक जाते हैं। अपना कप उठाकर चाय पीने लगता है। अमर एक बैग निकाल के सोनू की तरफ बढ़ाता है।
इसमें क्या है?
प्रोजेक्ट का सामान और गिफ्ट।
हम्म, लगता है पापा दूध लेने गए और गुस्सा छोड़ के आ गए।
कैसी है सोनू के पापा के हाथ की चाय?
स्वीट स्वीट, बिल्कुल मम्मी की तरह।
और पापा की तरह नहीं?
पापा की तरह कड़क है।
सॉरी बेटा, अब समझ गया कि ऑफिस में कुछ भी हो उसे ऑफिस तक ही रखूंगा, प्रॉमिस।
निशा और सोनू को गले लगा लेता है और उस दिन के बाद कभी घर की चिंता दफ्तर में नहीं गई और ना दफ्तर का टेंशन घर में आया।